आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादब के बड़े बेटे तेज प्रताप यादब अक्सर सुर्खियों में बने रहते हैं। कुछ दिन पहले ही उन्होंने सीएम नितीश कुमार की सदबुधी के लिए एक यग किया था और उसकी विडियो भी शेयर की थी। एक बार फिर उन्होंने सीएम नितीश कुमार पर निशाना साधा है और आजस्थान के कोटा में फसे बिहार के छात्रों की गुहार नहीं सुनने को लेकर तंज कसा है। तेज प्रताब ने अपने ट्वीट में प्रसिद भजन वैशनव जन तो ते ने कहिए जे पीर पर आई जाने रे को बासुरी पर बजाते हुए विडियो शेयर किया है। सबस्टेल ट्वीट पर उन्होंने इसका अर्थ समझाते हुए लिखा कि सच्चा वैशनव वही है जो दूसरों की पीड़ा को समझता है आगे उन्होंने लिखा कि वो संगी ईट से दबी अपनी अंतरात्मा को जगाएं और राज के बाहर फसे बालकों और गरीब मजदूरों की पीड़ा को समझने का प्रयात्ने करें उन्हें बिहार लाने का प्रबंद करें आपको बता दें कि बिहार में कोटा में फसे बच्चों को लाने पर राजनीती शुरू हो गई है लेकिन सीएम नितीश कुमार पहले ही साफ कर चुके हैं कि केंदर द्वारा लॉकडाउन कानून के गाइडलाइन के बिना बदलाव के कोटा या अन्य राज्यों में फसे छात्रों और मजदूरों को बिहार वापस लाना संभव नहीं है अब यह मामला पटना हाई कोट में है जिस पर पांच मई को सुनवाई होगी नियूस डेस्क